शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें दो न भूलें कीजिए और बित मः बेला न रूले Sü diverse द्नािद्ग कीजिए वी अज की ऐिर avoided me कुर्ष कर 50 थेसे करें अ हना इसी जोग सकतर ताफरे ये साहर है करआ रिंगे कार देपक करों पालiki दोंगर थैंन स्वार माशाव Cy टा रिम ये शाली कार ये सना थे ये मैं अथ कि आपके बेचे परकाश के नाम किसी बड़ी कंपनी से चित्थी आई है है अच्छा कि को कि अब का और हुआ है कि अगला दश्मी अब कर दोड़ी सिद्थी ने दोड़ी कंपणी लें नौकरी के इंट्रवियू के लिये बुलाया है सब्सक्राइब तुम्हारा पूरी होने जा रही तुम्हारे सब्सक्राइब अधरे चट जाएंगे और सुखों का सूरज हमारे घर में पर चड़ मगाएगा हाँ बाबची मुझे उमीद है कि यह नोकरी मुझे जरूर मिल जाएगी तेख पीटे हर सवाल का जवाब सोच समझ कर देना चट कर देना और किसी किसे मुझी पसर मत छोड़ना आफ्य करमत की अधरे चाहिए बाबची मुझे तो सिर्फ आप का शीरवाच जाएगी है वो तो हमेशा तुमारे घराद के तूब हुआ है अधरे लुदूर मुझे अशर वाद दो दादी मां अरे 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 लैना अपने सरगीय ताहरा जी के नम को तीन चार चान लगा दूगा ये है मेरे बेटे की अस्वी उलाद बेचा तेरे जैसी थोड़ शी अतल तेरे भाई में होती तो आज वो तेरे दादा के जैसा है जो है है कि तुम्हारी आखे यह बटन तुम्हें ने मेरी कारी को खड़ा लागा समझ लिया है जो साइकल समय कुसे चले आ रहे हूं आगे इसना बड़ा एल लटका है तुर रहना चाहिए एल का मतलब है नहीं और मैं कार चलाना सिख रही हूं समझे में साब लगता तुम्हें धंका सिखाने वाला नहीं मिला मैं सिखाता हूं अगर देशी आंखो पर पिदेशी चिश्मा लगाने से दिमाग में चर्वी चड़ जाती है उच वतार रहा हूं अब अपने विना चिश्मे की आंखो तो तो तुमने मेरे इंपोर्टेंट गारी को बगाड़ दू आरे चाहँ तुम जा मेरे कार का हुलिया बगाड़ों क सब्सक्राइब कर दो कि अग्रेजी बाप की हिंदुस्वानी ओलाद ज्यादा अंग्रेजी मेरा हिंदुस्वानी हाथ हुट गया ना तो तेरी यादाश गया हो जाएगी एक बात ध्यान से सुन ले अगर कल सुबहा तक मैनी साइकल मुझे ठीक टाग नहीं मिली तुम मैं अगर कुछ चाहिए तो पॉट में जाकर मुझे टेज़ करो अरे कोड में जाने क्या जरूत है मुकत में का फैसला भी किया देता हूं अरे क्या करो जो मुझे करना चाहिए अच्छा बाबा अच्छा बाबा गलती होगे माफ कर तो प्लीज नहीं करना है यह हुई ना बात मड़े बुजूरों ने सही कहा है जब तक उंगली टेरी ना करो डिब्बे में से घेने निकलता और जब तक तेरा रास्ता ना अच्छी बात है जैसे अपनी तक देर आपका वक्त बरबाद किया उसके लिए माफिच जाता हूँ अबर्खुर्दा जाते जाते समझदारी की बात कुछ आजकर नौकरिया इंसर्टिवेक्रटों डिगरीओं से नहीं ने ने लिए लगाने पड़ते हैं नहीं समझे अरे भाई किस उनिया में रह तो नोटों के पढ़ यह लगाने पड़ते हैं तो तुम नोट लेकर नोकर करने से तो बहतर है कि आदमी अपनी डिगरी को फाड़ कर फेक देए और भुखा मर चाहें शेमोन समझाया तो बुरा मान गए माँ खेद में आना जुगा कर रोटी लाओ कि श्या बूग लगी है अरे ला रही हूं पेते बहु घिलाना भूल गई क्या नहीं माजी जी खत्म हो गया अरे घर में खत्म हो गया बादर में तो खत्म नहीं हुआ पूजा घर में गंगाजल रसुई में अस्ली घी सुखी घरसंसार के शगुन होते हैं इनका खत्म हो जाना बुरा शगुन होता है मां गल्टी मेरी है पैसे खतम हो गए इसे मैं खरीज नहीं पाया तेरे पास तो यह की जवाब आए के पैसे नहीं है आरे तेरे बाप दादा के जमाने में यह घर महल सा महल दूद की नदिया बेंटी थी जब से तेरे सर पे यह जवाब दारी आई है तब से रस्वही मैं करें है यह जो और आगे तुम्हारे बड़े सपुर्ट करें है नोकरी पार के आए हो यहां जिना के आए हो मां कुछ देर के लिए खामुश भी रहो या आते ही वरस परोगी तुम खाना शुरू करो बेगा आप लोग बैटिया में खाना खाके अभी आता हुआ खाना खाना खाओ उधार का मारे हैं मज़े उड़ाओ पांपे अलोग जाओ आए हाँ क्यों लोटाएंगे इनको हराम का जो मिल रहा है मुफ्त में घर चल रहा है इधर हमारा दिवाला निकला जा रहा है मैंने लागिया है मुपथ करने के बावजूद एक वक्ति सुकी रोटी नसीब नहीं होती और तुम उधार के जिलत बरे घी में रोटी डूबर खाला जाती हो कर्ष की दीवक से इस घर की दिवार को खोगला मत करो भूखा रेकर आज में एक बार मरता है लेकिन उधार की मैं आप लोगों का बहुत आवारी हूँ कि आपने मेरे बच्तों के मुझ से निवाला चीन दिया मैं कंच के बोच तले दबा हुआ हूँ मजबूर हूँ लेकिन आपसे वादा करता हूँ कि आपकी पाई-पाई में चुका दूँगा मगर बैसे एक अफ्टा के अंजर दे देना हाँ बस बस मालके मुझा क्या कर रहे है दा मुका का और मिठाई लो ना तेरे प्यार नहीं दिल भर दिया अब मिठाई की जगे कहा हूँ कैसी बाते करते ही आज में दे हैं सारे संसार के मज़़ूरों का दिन दुनिया के हर अम अमेशा हमको खिलाते हूँ आज मैं तुम्हें नहीं खिला सकती यल्दी से खाना खालो बाहर तुम्हारे तोफे तुम्हारा इंजार कर रहे है अगर तो मेरी पाई-बाई की जमाकीवी दौलत को इसी तर हाथ खोल खोगी लोगों में लुटाती रही तो वो दिन दूर न सब्सक्राइब कर रहे हैं आपको तो उल्टा खुश होना चाहिए आपके सारे नौकर खुश है आपको दौएं दे रहे हैं मुझे दौएं नहीं की नोट चाहिए दौएं को क्या मैं आचाय डालूंगा गरीबों की दूआउं से स्वर्ग मिलता है डैडी मुझे सब्सक्राइब को बन दो नौकर माली ड्राइबर खा चुके हैं और वहीं एक मैने तक नमेक खाना खांगा और क्वापटर था पुरानबूर में बढ़ा हुआ चुर्धानबूर में फकीर मना पुलिस में पकल आए नागवर में नागवर बहुत है और आप अन्या उपर वाले की ऐख्टरी से तुमको शरीर तो हाथी का मिला मगर अकल चूंटी भरकी नहीं मिली मेरा मुह तोड़ोगे तक्दीर फोड़ोगे मैं बहुत काम की चीज हूँ फरक इता है कि दुनिया के बाजार में खरीदार नहीं मिलता है एक बाद बता हूँ यह जो आदमी है ना यह मैं नहीं हूँ यह सेर का बहुत बड़ा सेट है सेट गेधारी लाल को गायब कर लेते ह बना दिया है तो फोड़ा सेट गेधारी लाल को गायब कर लेते हैं उत्षण वाल बना लेते स्था कि अब अगराथ यह क्राशच्फट बनेंगे अन्ञ़वहिं पर उड़ालेता इस एक मार दिर ड़ाने चीजार के लिएए उड़ा नहीं तो आदा तो दुनेंवाट ले बना लो गुरू मैं बड़े काम कादमी हूं मैं खोड़ा हूं कोकर दिखने में तो इकनी वेकिन चलने में रुपईया है तो नम उना दिखाओ अभे मैं हाई-लेवल का फ़कीर हूं परता नी करता पदलनो मैं अट भाने को मिला था कर दिया यह ने दोटी भाड़ के रुमाल कर दिया अब तु तो बड़े काम की चीज है अच्छा मुझे जागा मेरा उस्ताद काम की चीज है उसके बाद चलो वे मानी के रिष्टे में शैतान का भी मामा है मतलब यह अब ही अपन लोग बड़ा बड़ा सेट लग का साफ करे जाओ इसलों लोग कि आशाए बांके लाल है अब जाए बुरा हाल है अ इससे भाइया इससे मुँझे ही निकाल रहा है के चागोशा रही है बड़ा डरपोक आदी है यार तू इतना डरपोक आदमी हो कर इतने जोखम का काम केचे रहा तू अलो बताता हूं क्यों आया हूं कुरुक शेतर में तीर चलाना आरजुन जानते थे मगर रप की फ्रंट सीट पे केचन क्यों बड़े थे आइडिया देने के लिए आज के कुरुक शेतर में तीर तुम चलाओगे आइडिया में चलाओंगा तो शाना है ठीक है लेकिन मेरा हिस्सा क्या होगा अलो गुरु बराबर बराबर फिप्टी फिप्टी लेकिन आद में अगर तुब जबान से बादल गांतो अरे दुनिया बदल दूगा मैं जबान नहीं बदलूगा नगर बुरु एक चोटी सी शरत है और कुछ नहीं जिस तरह करन के सरीर से कवच अलग नहीं किया गा सकता उसी तरह गोस्ते इस बच्चे को अलग नहीं किया सकता तो जब मै मैं? यह बंदर ह्या हो सकता? नहीं हो सकता है तो जाने तो ऐ खहता है कशा कर गबारीया अजीवेकर के करें तू? यह बच्चे के वास्ते इतना बढ़ा काम छोड़क कर जाना तू? अरे यह बच्चे ही तू सब कुछ है जो होगा जो आधा ना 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 तो चिलाएगा तो चिलाएगा तो सारा प्रोगाम जो पड़ जाएगा कि अब तुझे यह बच्चा बना करने की तुरूती है ने ने आजा आजा यह तो बड़ा अच्छा बच्चा है लेखो सबसे पहले तुमारी ट्रेणिंग चलो तुझे फॉरन जिरदारी लाल की चाल जाल बात करने का तरीका उसका स्टाइल सब कुछ चीखने का है तुम तेरी आखे हैं या बटन कल तो मैं बच गया आज अपना स्कूटर लेकर मेरी टांगों की अंदर कुछी चली आ लिए मेरी टांगों को क्या खंडाले का बोगदाफा में रखा है अपनी आखे खोल कर मेरी स्कूटर की तरफ देखो आगे पीछे इसना बड़ा लाल लाल एल लटका है आपको एल वालों से बचके चलना चाहिए ए मेम साब लगता है तुम्हारी आखों की तरह तुम्हारे किया है जब भी मैं नोगरी डूड़ने निकलता हूं तुम्हारे सामने तुम्हारे पीछे तुम्हारे बाइं ट्रॉटर बारूंगा गार पार बार आप जार आप आप जार आप जार आप अ बार आप आप एम तौक बुदान है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 बार बार क्यों तकराती हो तुम मुझी से तोई परिश्टा है मेरा तेरी दिल्गी से ये तक तकर ले जाएगी कहा यहाँ वहाँ बड़ाना तको में बबाद लिखा किसमत में हो ना जहाँ तोट लगी कहा यहाँ वहाँ बड़ाना तको में बबाद लिखा किने में दिल ले जहाँ किमतो रिखा किने में आके के हैं बड़ाना तको में जाएगी कहाँता किने आके यहाँ झाएगी कुफ़ार्णा का थिखा वह जो सब्सक्राइब करें तरह आपके हैं और याद गुटी आपकेर दो जो आपकेर प्रॉटी प्रॉटी दोड़ी तो इस दोड़ी चाथे यूव भाकेर हो जाना रहता हूं करें तुम नहीं करें तुम माल के लिए इत्या गंदा काम कुन करेंगा उल्टी हाथ से चलो मुश्किला मगरत कर लूँगा यह और तो नहीं कि यह और तेट का अरत है तुछ की जगह ले लेगा तो यह और भी तेरा हो जाएगा जबात करिया यार अब यह आज से खाना है कि अज़ी मंगा यह इस नहीं को लुद्व के लिए यह आजाएगा यह और यह जाएगा तो यह जांगे आएगा यह तो पश्काइब दो क्या पास्तों को यह तो आपको जनम दिन का तुफार देने के लिए में तो 50,000 तर खरश कर सकते थी, मगर मौकाई नहीं मिला। तब पैसे की करामत है जो नहीं मिला। मतलब? मतलब ज़रूर खरच करो, मगर पहले उपैसे अपनी महने से पढ़ा करो, तो पता चेलेगा कि आज को दी निरे में पैसा पाइदा करना अवलाद पाइदा करने से ज्यादा मुश्किल है उसको खर्च करने में कितना कलिजा दुखता पैसे के करामत से आप जिंदगी में हर घड़ी पैसों की माला चपते रहते हैं जब तक पैसों की माला नजपो तीजोरी का ताला नहीं खुलता तब पैसों की करामत रहे अच्छा अच्छा बाबा कान पकरती हूं घलती होगी अब नुश्कराइए इस तोफ़े को स्विकार कीजे आप तो कर आले पचाते नों तक मुर्चाने पाए तोना तुम्हारी पकार से प्रेशा कर जाएंगे इंटर्वियो के लिए लोगों को एक या कर दे अंदर पहजो एटी आज इंटर्वियो में मैं यापके साथ बैठा चाहती हूं क्यों तो अपने आपको मुच्छ लाला आकल मन किसी मिनस्टर का फोन है रग दू है अलाए लिकुनी बोलती है अधी मैं मेरा नाम के है मेरा नाम यह नाम आपको यह नाम है मैं गरीब की याद के से आ गई अजया बेकार है अरे ऐसे कैसे हो सकता है नोकरी नहीं है उसके बाद कहां तक पड़ा लिखा है मैट्रिक फेल है रहे तो क्या हो असाब दुनिया के हर बड़ा आदमी मैट्रिक में तो फेल होता है मैं खुद हान मर्दबा फेल हो चुका हूं अच्छा आप भी दे लो चुके हैं फॉरन बेज़ी दियो उसको तू क्या यह करते रहती है जैदी आपने एक मिनिस्टर के मैट्रिक फेल भांजे को बिना इंट्रिव्यू के नोकर देती और जो बाहर बड़ी-बड़ी दिगरिया लेकर नोकरी के लिए बैखे हैं उनका नाम भी हो जाता है और पढ़े लेक्षे बेकारन उजवानों को इंट्रिव्यू की फ्राटिजी हो जाती है यह बेलकुल नहीं तो वालों की दुनिया में बेहिमानी का दाखला बंद है बेहिमानी अगर आती है तो नोटों को नकाब वोड़कर इमानदारी बंजाती है सम सब्सक्राइब बंगला है नोगरी है फिरका का गुड़ मॉनिंग बैड़ मॉनिंग बोलो समझे अब मेरे सवाल का जवाब इमामी के बारे में तुम क्या जानते हो और इसकी स्पेलिंग क्या है इमामी इमामी दुनिया का मशूर जूटी क्रीम है जो आपके यहां बनता ह क्या है में लडक्यों को बनाती है और यह वो प्रिम है जो सारी दुनिया में मशूर है आ कि शवाचनोजवां शबाशी उड़ता है कि अकर इमामी इतना मशूर क्रीम है जिसके बारे में दुनिया में सब लोगा जानते है जरूरत के लिए नौकरी प्रखनी के जरूरत ही नहीं जरूरत नहीं है जब तुवाहीं में ज़रूरत नहीं नहीं है जब चुनाय को फेजो नियुद को भार कॉन गार नहीं सब्सक्राइब नमशकार को बेगा समझा और अंगरेजी में बोल गए इसे मेरा पहला सवाल जो मैंने पूछा नहीं कुछ और सवाल पूछता हूं ताज महल कितने मजदूरों नपनाया था नहीं वाल मेकी की बीवे का क्या नाम था है दस पैसे का सिका देखा है कितने कोने होते है कुछ मालूम है यह हैं यह रहीं आप आप इंटर्व्यु देने के लाइक हूँ या नहीं या आप इंटर्व्यू लेने के काभिल है यह नहीं इसका फैसला भी किया देए अकल के फकेर और दौलत से से घबराओ मत यह मेरा पचासवा इंटर्वियू है और इस किसम के बेहुदा इंटर्वियू देने की मुझे काफी प्रेक्टिस हो चुकी है तुम लोग सिर्व दिखावे के लिए इंटर्वियू लेते हैं अगर सुमारे जगा खाली होती तो इस किसम के बेहुदा सवाल करके हमारी डिगरी जिसमें बेकारी की मौर लगी हुई है उसका मजाग न उड़ाते है और सच तो यह है कि तुम्हें खुद भी नहीं मालूम क करते हो कि यह रख में कितनी चुड़िया ने सब्सक्राइब तो अपने इस जैसे बालों में रोजना कंगी करते हो कि जिस कंगी से तुम अपने बाल हैं ठीक ने किसे ने नहीं बताते ना घटिया सवाल पुछना बहुत आसा यह से जी लेकिन उनका जवाब देना बहुत मुश्किल तुम जैसा घटिया आदमी भी ये सब्सक्राइब करें लिए परिक्षा लेने वाले वाले से लगे हाथ आपकी भी ले ले परिक्षा है किसी सवाल है सब्सक्राइब कर लिए तुवानी में हम लार नंपर तेन के कि अब कुछ दिए यहां एक राज मारे से लड़का मेंडर की तरह उच्छता है कि अब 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 कि यहां कि अब कि आप क्राइब गज़े पार्टा ने रहा है अराम खोरा खारे जाकर ये तीन चाहल अपनी अंपार भाहिन से करा आपका बहुत बहुत शुक्रिया को अंशु चीज़ चीज़ इस दुनिया में रहना है तो पोचिय आंशु और बंजा धासु चला हम तो के घर छोड़ाता है आउ में एक मिलिट ए नियुक्त हाँ माँ ? मुझे कौन बुला रहा है नमस्य वे तू हमरा नाम रधिया है इस इस अंसार मा इंसान नाहीं पट्र दिल लोग रहतें रहें नौके नहीं देखें रोटी नहीं देखें शरीफ का इपलत नहीं देखें मगर तुम बड़ी दयालु है ये कारण तो हम तोरे दर्वजे पर आये हैं क्या वक्मास किये जा रही है सीधी भास हमें बताना क्या कहना चांसी है सीधी भास ही है कि ये पांट काम करें खाते रहे हैं अगर आज यह सही वक्त पर ना आती तो बताने क्या हो जाता है जादी मा आज इसमें कुछ वद्मा शड़कुट से मुझे बचाया है इसके लिए बहुत भाद धन्यवाद इसका लेकिन हमें किसी नौकर ने वक्राने की जरूवत में किसी नौकरानी का बोच कैसे उठा सकते हैं इसलिए तुम जा कहीं और नौकरी लेका हमार कहें का इजट वाला घरबाद चाहिए पगार नहीं हम तो रहे घरमा बिन पगार के काम करें खतिर सेयार हैं अब कर रख लाए यह होगी तो तेरा हाथ बटाएगी नहीं लेकिन तू कुछ और तो नहीं मांगेगी नहीं नहीं बस इस चिडिया जैसन पेक का भर दिया करा इक अंबास का कभी-कभी भूक लग जाते सिर्फ तुई रूटी सुभा मा और तुई रूटी शाम मा पर फिर ठीक है जाते साफ पर दख लेगा वाज इक कमरा है कि नरस इस सब का है चंदर तो का सरम नहीं आवा थे अपना सब्स जैसे मकान मा तू एक गंदा गंदा सत्वीर लगाता नि तू पालिश मा एक कमीना पंश ल पाला ना दीरा फोल दीरे प्लीश पाबूजी को मत बलाना प्लीश पाबूजी को मत अपना एक बाद कान खोल जेजे का तराजू मत तोलके याद रखना अगर हमरी और कभी तिपछी आँखों से देखा तो उंडी डालके अगे निकाल लेंगे समझा चल पगड़ी जाड यह पूजवान बेटे यह ले पैसे और फॉर नहीं जगे खाली कर दें पहली बार नहीं सुन रहा थी सो बार सुन चुका हूं और इंकार कर चुका हूं वो लोग कोई और होंगे मेरा नाम रिंगो है और रिंगो को इंकार सुनने की आदत नहीं है तुको ना भे मैं इस दुनिया में एक बहुत बड़ा खांदान है गरीबी मैं उस खांदान का एक सदस्य हूं और तुमें यह बताने आया हूं कि गरीब की पेट के आज से खेल विर्वां नहीं है राली को जिल में वर लोंगे मिएएघर भाँ अरे बने यहाँ एमर्णादा येवां की गप्राव तुमेएटने एक की यहांपड़्ग हैं की लोर्ट इएएएब अधो ठावाईने वर उना ना लिएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल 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 खेंजान शाशा थे तर्षान में आजी है कि ऐन भी जाए तक इसल भी जी लेकिन अफसों से मुझे बचाते हैं कि तुम्हारी फैल जिल गई जिनकी वह दौलत में नौकरी की तलाश में दर्वदर की ठुकरे खाता परता आज वाज भी चली गई बेटे अल्ला बड़ा महर्वान है उसकी जात से मायूस नहीं होना जाए नहीं चाचा अल्ला अमीरों पर महर्वान है और गरीबों से नाराज है इसलिए वो सब कुछ अमीरों को देता है लगता है बेटे तुम्हारे घरवालों ने तुम्हारी आला तालिम के बाद बड़े बड़े खाप देखे हों को और यह खाप देखना आम गरीबों की वरादरी में दस्तूर बन चुका है लेकिन इस दस्तूर को तोड़ना होगा ज जो भी काम मिले उसी कर लेना चाहिए काम कोई छोटा नहीं होता बेटे छोटा होता है आदमी उसका दिल उसके कर्दूर करल भूर हुआ है का अर्य रधी यë रोठिया आ इसकी खड़ति आ यहिसे देवी के नाम पर खाना बाहुत सभी को जाने वास्त mistakes है यह हमार खाने का इस टाइल है अगर हम इतने नहीं खाए ना दकार भी नहीं आते हैं वहार एक मेरी नडी इसनी रोटियां को घाते कि इस अप्ने को भूस्रत भीत्यूर्स बग़ी अगर मुझे मालूम होता है कि आनाच की इतनी दुष्मन है तो मैं कभी काम परना रखती है जाने भी जीजे माची खाना खिला की दो बाती खिलाने की क्या ज़रूरत था पिचरियाद के लिए सारे घर का साम करें आघा मैं अख करता करलें जाने जाने भी टाएं कर ने पैसे इस बेचनम को देखो है मों घुमा और भेड़ गए अरे अरे मेरी पर लेखर पर गया थे जो इस बीजनम की भूगी को अपने घर में रख लिया रहे में खाले हाँ सब खाले हाँ तो और करें खाले कर दो कर दो कर दो कर दो का ये मैं तुर्फ नजरू से का देखर था अपनी जिन्दगी अपनी कोई छोकरी नहीं देखिया का नहीं तो बहुत देखिए और तुम्हारी सूरत की भी देखिए लेकिन तुम को देखकर हम सोच रहे हैं कि असल में तुम हो कौन बाबु जी हमरा नाम रद्या है करीब है बेसहारा है एक है मैं तो बाबु घड़ और बाबु की बत्ती ना चक करके किसी और बेवकुप बनाना मैं तुझे अच्छी तरह जानता हूं ना तू रदिया है ना तू गंगा मैया तू नमरी 420 है मैंने तुझे सड़क पर स्कूटर चलाते हुए देखा मोटर चलाते हुए देखा अंग्रिजी में बरबढाते हुए देखा अब यहां रदिया का नाटक कर रही है पता यहां पर मारटा चाहित हुए पार मारा तूसित मारूंगा और जाथ मारें तौस्स वहां अधित हुए इस यहां पर स्कूटर को रही है तो प्रकाश के से तॢ़िक हाँ नहीं मारा नहीं जिलाती हैं नाटक बाद है जाला थे अब तु इनका समझाता हमका अम्रह मूह देखा मोटर गाड़ी देखा अंग्रेजी देखा अरे बेटा तु इसे गलत समझ रहा है यह तो गरीब अनाथ लड़की है इसे जाड़ू कपड़ा बर्दन माने से सब्सक्राइब कुछ मानु में नहीं किस अपली पर आना बहुत था मगर लड़की अच्छी है इसलिए नौकरानी रखने की ज़रूरत क्या है अरे बेटा त यह तो अभी पढ़ रही है और अर्श्वती का बहुत जल्द कैसे हो सकता है अभी तक फुपी के दहज की रहका मता नहीं कर पाए तो इस बातों की प्रिकर करने की तुझे कोई ज़रूरत नहीं हो जब बाप अभी जिन्दा है वो सब समाल लेगा कैसे समाल लेगे अर्मी की बेटी इजद से विदाव हो जाए यही उसके लिए सबसे बड़ी लॉट्री है और अगर जरूरत पड़ी तो कहीं से करना ले लेगे लेकिन पिताची उधार लेकर शादी कराए क्या जरूरत है पैसे आएंगे तो पढ़ाने के क्या जरूरत है यह पैसे क्या जरूरत है यह बात तेरी समझ में नहीं आएगी तो चुप रहे हैं जा कहीं से उधार लेकर आए और शादी का इंतजाम करते यह पांच शूब मुरत नहीं होना चाहिए दादी मा और इसका गुस्ता तो देखो हर वक्त नाप में धरा रहता है नास पर इसके दादा क कि आतले इसमें होती है तो आज एक कनेक्टर होता है कनेक्टर होता है कि भाईया चाहिए सरस्वती तुमसे तुमसे एक बात कह दिये है लेकिन समझ भी नहीं आता कि शुरुवात कैसे को भाईया इस घर में सिर्फ एक आप ही है जो सच बूलने की हिमत रखते हैं अगर हो चुका बोलिए भाईया तो तो जानती है खुपी की शादी को इतने वरस हो गया है और उनके दहच की रखम अभी तक अदाने की गए और बाबुजी चाहते है कि तेरी शादी जल से जल हो जा है कहां से आगा इतना रुपया इसलिए मैं चाहता हूँ कि तू बाबुजी मैं जानता हूँ सरस्ती है शरीफ घराने की लड़किया शादी की बात अपनी जबान पर नहीं लाया करती है और एक भाईयोंने के नाते मेरा फर्स बनता है कि जल से जल तेरी शादी करती है लेकिन क्या करूँ अच्पुरी है अगर तो खामोश रहे और बाबुजी की डर आखे के शादी की मैमाननों की विए चाय वगरा रहुत शादी कि मेरे बेटे ने परमाईश के मुताबिक आपकी बेटी को पसंद कर लिया है अब आपका क्या कहना है कि मैं आपका बहुत आवारी हूं कि आपने इसकी को करूंगा नवारी अचानक कैसे आज़े आज़े इन आखों की कैमरे में यह नहीं शक्राइब पहले नहीं दिखाए थी नहीं आप इसे क्या आज़े शादी की तारीक आपके करने नहीं आए है करणा करणा नहीं और दूसी इन का मोहरत भी कर दिया नहीं यह बात नहीं है वह बात नहीं है तिल्कुल यही बात है कहानी यह है कि मेरी शादी आपके माया से ताट साथ तीन महीने और दो दिन पहले हुई थी एक रफ्टोस आसक दहेश की रखम नहीं मिली है इसी वजा से मेरे पितार जी ने पुराने फिर्मों की जिब्बर की तरह से मुझे बाहर ठैक दिया है और कहा है कि पहले देश की तुम्हें इस वक्त ऐसी बात नहीं करने चाहिए माया तुम्हें से समझाओं मैं क्या समझाओं भीया हमारी हालत तो खुदी बहात खराफ है लास्तासर नहीं कहकर घर से बाहर निकाल दिया कि जब तो देहेश की रखम वापस लेकर नहीं आओगे तुमारे लिए इस घर क जब तक के लिए मुझे आप ग्यासी इस घर में तेरी शादी होती वक्त होगी जब दहेश की सारी रखम मुझे अडवांस में मिल जाएगी आप लोग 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 अ अ अ 10 सुनाएग टुम लाओ ली आप लेकर याज कि ख़ेश अजय कम लोग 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 याज बिवाब लोग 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 आप लोग पस्ट लाफम लोग लोग कर दो कर दो खूरा है कर दो करते ह्चा खुर व कर दोगने है वक जहें है और हैं कर दो कि द Nept Leских हैं duty इश्वर्पा प्रदान है करवारों के जान है के ले बगड़े बौकर के सर की लाच है सारे करकी दान सन्या का जिसने लिया दान सन्या का जिसने लिया मैं अरभी देगे आज लिया देगे मां के है दिल का तुगड़ा करिच का इसने बड़ा कर दो कर दो कर दो प्रूम बदी गुड़ाएदी पहना इसके आदे क्या कोई कहना जीनाती है मर्द के नाते धर से न चूरे जाते प्यारी बहना को गहना दिया प्यारी बहना को गहना दिया है यारा जने दिया जिया बहन भाई की दिला टुपड़ा जरी चाहाई सिर्थे परो बहन दिया जाते यार टुपड़ा यार बहन दिला दुपॡ़ा जरी चाहाई दूपॡ़ा इस लोनकी ने बिल्कुल सही गाना गया लेकिन एक बात मेरी भी बहुत गौश से सुन लिजे राजा जनक जी मेरे राम की शादी आप इस तीता से उसी वक्त होगी जब दहेज की सारी रखम मुझे मिल जाएगी और जब तक मेरे जहेज की फाइनेंस का इसाम नहीं हो जाता है इसका प्रोड़ मेरे पास है हम लोग यहीं रहेंगे और जब तक हम यहां रहेंगे इस धर में कोई शुब कारें नहीं होने देंगे शैराम जी की चल बहुत कि इसा जल्बी वापस कर दें जो बाया तो लगमा उपर मीशी होतो रहे हैं अच्छा दन्यवाद से जी अरे आप ठड़े हुए हैं बैकी तश्रीफ रखिए ठीक है मैं पैसों को रख लेता हूं लेकिन सत्राइन जी इतना याद रखिएगा कि बाकी की रिकम शादी से ए आपको मिल जाएगी यह मेरा वचन है मुझे आपके वचन में पूरा विश्वास है अच्छा तो कि नमस्ते मैं जल्दी आना जब भी देखा अच्छा तुम मेरे पीछे में चले रहे हैं जामा दूद उबल रहा है गिर जाएगा हम अनुक्तान कर रही पैसी किरामत से सब्सक्राइब कर दो कि मेरा नहीं है मार्च कहीं चाहिए अरे अरे एक और नोट अब्लान तुने आज मुझे नोटों की बारिश कर दी तो अच्छी करता जाम में लेप्या जाता हूं कर आफ अपर वाले तो आज मुझे पूछ ज्याद ही महरवार हूरा अरा इसको अपर को अब्ल हूं कि मार दी आज को अब्ले मारा नहीं आफ झाहिए तेरी डारी का अः जि यह हैगी कि अधरी वर ले लागे तयार हो जाओ अचला में अगर उसको का लेगे उसको अभी अधर में ले जा रहे हैं अधे गोल्ड़ डख कि अधरी अधरी ने मना किया कि इस में ने किसी को चेक मत देना करो करो को केस में पर्फ़ दो ने कंष में आखसर में अधरी अधरी पर्फ़ उसको अधरी ऑधरी वत्रष झाथ कोड़िकाया ने कन तो अधरी ने करण है है किया हुआ है कि यह निदी थी लेडी युक अंदा इसलिए के में अधरी बहुत रखाया है तो वरत के दुरान इंसान भगवान का हो जाता है इसलिए मैं तुम्हारी याकन भी हूं बोड़ा मंदूर, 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 हाम, अब एकाम करो, किल आफिस वालों को पगाड देनी है, तेव खोल के तरह 40 ज़रो पर निकाल के लाओ तो, आज आप मुझे सेश्टी रुप्या निकलने के लिए क्यों कहे रहें? मेरा वरत के दिनों में पापकी कमाई को मैं कैसे हाथ लगा सकता ह।? तो ठीक ए अगर इसका रंबर तो आपने मझे बताए है ein Hebrew नीं आपको पापकी कमाई रखी होती वो जगर भी पापी होती है पापकी कमाई का नंबर बतागा तो घुझ पर नहीं सुझजाते हो लेकिन दूप जाए माता जी अपनी बीवी को भी नबर नहीं बता है तरह की नारुपए हाथ उपर से बीवी जो आथ से गहीं तो अपैरो चाहिए का हम यहां तीजुरी साफ़तने आए उची बीवी में आथ साफ़तने नहीं आए हमारा संग गंदा है अगर मन उच्णा है एक बात याद रखने कि तरफ अगर नोकलानी नाम लिया न तो मैं तीरे 22 इजिराल के नहीं हाथ में रख दूँगा का है । है कर दो कर दो है अ कर दो प्रटाश तू कहा नोकरी करके आ रहा है मैं लोहर की बट्टी में तोड़ा पीड कर आया हूं अर कितना पड़ा लिखा है तुछ क्या क्या सपने देखे थे हम ने कैसी कैसी उम्मीदे बान रखी थी तुस्से कि एक दिन तुपड़ लेकर बड़ा इद्जदार आदमी बनेगा समाज में अपने लिए एक उचा मकाम पैदा करेगा दौलत ना सही इद्दत और नाम कमाएगा लेकिन एक मामूली लुहार के यहां घटिया मजदूरिक करके तुने तुने हमारे सपनों को उसकी भट्टी की आग में जलाकर खाक कर डाला है प्रकाश इस घर में सुक का प्रकाश लाने की कोशिश कर रहा है बड़ी तेड़ी है यह दुनिया यहां हगदार को भी अपना हग दिक की तरह मांगना पड़ता है आपनालोगरी मनें मियंचे और सीट लाने की दिखिखिए जाया मंग छूनरी धोली अविसी वकड़ी के डिशन मने में पर है किसने बड़े महराजा का फोसा कहला है आपकाशा थैआ मातला है पांदान की मान मर्यादा के खिलाफ ऐसा घ्टिया काम करने पर इस घर की बाकित वहरे लड़कियों को कौन दियाएगा जब मेरी बेहन की मंगने पर आप दोनों ने हंगाव मचाए था आपकी मान मर्यादा बाब जी ये रख लेजिए ये मेरी मेहनत और खंपस्थिने की कमाई है बाब जी वाँ वाँ मजदूरी को कितना बड़ा नाम दिया है मां मेरे साथ ये गयर जैसा बरताव सुखिया जा रहा है तुम्हारा बेटा जिन्दगी की पहली कमाई लेकर आया तुम तो मुंते की लाज रखते हो अपने बेटे की मेहनत की गदर करते हुए तो रख लो मां करें आटीए दिल्नत के पैसों कीमाई हिस्ट नीज होता काम करके समय हुए तुम्हा आपने भूत को शिख्षा दे काश कोई आपवा भी शिख्षा दे सकता दुनिया में कोई काम छोटा नहीं होता है चोटा होता है आदमी उसके करतूद उसका दिल अगर यह बात लोगों की समझ में आ जाए तो इस घर की तरह इस देश के लाखों गर इस तरह बदाल नहुंते हैं है आहाँ है कि दो कुछ नहीं है चुछ नहीं कि अख़ी आख सेवाआ तोकल में आपको बीरी पीने के ने मना किया है ना चलो दो मुझे लाए राजा पीरी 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 सारी राजा तुम रोज इस खिर्टी के पाद खड़े हैं तो मुझे देखते रहते हो मारा मन अराभी में हुदा हुँ हुँ चानते हो पर पर जो आदनी पड़ा है कौन है वो तुम्हारे पती है हाँ बात यह है कि मेरे पती को कैंसर है और डॉक्टर ने तो जवाब देतिया है लेकिन मैं उनकी जवाब से निराज देही हुई मैं उनका इलाज करवाऊंगी सब्सक्राइज भी अवाब करते हैं तुम्हारे जव में पैसे हैं मैं कहती हैं तुम्हारे पास पैसे हैं तो थेटा हैं किसंदि अ क्लीव क करते हूं छिकार ही प्रणाइब ये बुरे कां सर मैंने अपने बेटी की शादी के लिए प्रॉविडंट फंड में से लोन के लिए अरजी दी थी आपने सिर्फ आदा ही लोन सेंक्शन किया है आप पहले ही काफी लोन ले चुके हैं इसलिए हैड ऑफिस में आपके प्रॉविडंट फंड से आदा ही लोन सेंक्शन किया है लेकिन साब, मैं आपकी मजबूरियों को अच्छी तरह जानता हूं, लेकिन मैं मजबूर हूँ, मैं अपने उसूलों के खिलाफ कुछ नहीं कर सकता, I'm sorry. सुनिये, क्या बात है, बड़े परिशान दिखाई दे रहे हैं, परिशानी की बात तो है लक्षमी, अगर हम माया की दहस की रकम नहीं दे पाए, तो वो और उसका पती हमारी इजद को सड़क पर ले आए हूं, अगर सरस्वती की शादी नहीं हो सकी, तो बेचारी का दिल मेरे कुछ समझ भी नहीं आता, मैं क्या करूँ, इसमें सिंसा की क्या बात है, ये दुख तो हमारे जिम्दगी के साथ लगे हुए है, मा, मा, अरी, क्या बात है बेटा, बैट बैट, बैट, मा, मैं सोच रहा हूँ, इसमें इने माया के दहस के रकम चुकाता हूं, अच्छा, अच्छा, इसलिए तो मैं दिन रात भगवान से फ्रार्था ना कर रही हूँ, बैटा, और सोच रहा हूँ, सरसोती का ब्या भी इसी साल कर दो, बिलको सही सोच रहा है, बैटे, जवान बैटी का जादा दिन घर में बैठना अच्छा नहीं, जल्दी से जल्दी उतके हाथ पीले करके उसे सस्राल विदा कर दे, सुभाज श्याम इसी कूशिश में लगा हूँ, मा, यहां तक कि प्राविडेंट फंड के लोन के लिए भी अपलाई किया था, लेकिन अब तक सिर्फ आधी रिकम जमा कर पाया हूँ, तो फिर आप क्या होगा? सारे दर से नाकाम लॉट कर, मजबूर होकर मैं तुम से मदद मांगने आया हूँ, मा, मा, अगर तुम मेरे कुछ मदद कर सको, तो यह दोनों काम हो सकते हैं, मा, कैसी मदद? मा मुझे, मुझे तुमारी ये सोने की चेन चाहिए, मा. चाओ, इसे मांगने के तेरी हिम् poser होई कैसे? अरे तेरे पिता के मरने के बाद मैंने मंगर सुत्र का तिगला के ये निशानी रखी है, इसे बेच्शने का तेरे जिल में ख्यालाया कैसे? अब कि लिए गिर्वी रखने को मांग रहा हूं दोनों सुब काम हो जाएंगे और जैसे पैसे मिल जाएंगे सबसे पहले तुमारी चेन चुडवा के लाओंगा मेरे बात पसुनों मैं पसुना रही चाहती मैंने इसलिए पहन रखती है कि कल को मैं मर जाओं मैं जानती हूं तुम्हें अपने पितार का श्रास राजा महाराजा हो जैसे किया कि यह मैं जिन्दे के भर नहीं भूल सकते हैं लेकिन खबरदार अपनी जरूरतों के लिए इस चीज़ का नाम भी सभी मत लेना जाओ जाओ हाँ हाँ अगर तू खामोश रही तो ये घर संचार है करसों के बोजच तले पिसकर रहा जाएगा। इस घर की समयचां का हल रहा हमें खुदी निकालना होगा सरसोथी। पेटी को तेरे भाईया कहीं से पैसे लेकर आएं तो फोरन जाकर बनवारी से कहें कि सुबह होने से पहले अपने दहश की रखम मांग ले नहीं तो सारा पैसा इस परिवार के सागर में जूब जाएगा तो माथा पिटी रही जाएगा जा जा जन्दी जा चाहा खश करें जाएगा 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 झाओ। कर दो कर दो कर दो तुद्वारी प्रत्री क्या लग रहा हो तुम्तू आएगा दामड़ी उपर रहे है कर दो ऊपर कर दो आएगा है कर दो आएगा है लाला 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 मेरा नाम है राजिनी मेरे साथ पर सड़ी मेरे लड़कों की मेहना हूँ मेरे तरकड़कों की मेरे घर में नहीं सकता चलके आजाना मेरे घर में नहीं सकता चलके आजाना मेरे घर में नहीं सकता चलके आजाना दिवार के पिछे चात के अपर मर्द नाम की कोई भी चीज ने दरा आजाए फॉरन पकल के लिए आओ कैसे ही आप मर्द नहीं है आज नहीं है में कलीबा क्या है जवाग नई है खुश्बू नया शमाग मुझ में दिमाग है दिल के साथ पढ़ लेती हूँ मैं ज़स्वाग मेरे वपादार करता मैं हलहर चल कल लाग मेरे घर में नहीं सक्षराच चल के आ जाना मेरे घर में नहीं सक्षराच चल के आ जाना मेरा नाहरा गिरी, मेरे साथ परस्पनी प्यार भरा है मेरा नाहरा गाए जिसको तारा जमाना नए नए है दी हमारे, बड़े बड़े है दी हमारे मैं ठेडों दिल के तार, मैं जो नाचो नाच बहार मेरे घर में नहीं दक राज जल के आजारा मेरे घर में नहीं दक राज जल के आजारा मेरा नाहरा गिरी, मेरे नाच परस्पनी मेरे घर मेरे नहीं दक राज जल के आजारा जोजवान अब तुम जाकिसे हो अरे ऐसे कैसे जाएंगे पक्षिष्टे कर जाएंगे तो जोओ ना तो इसका मत्तब यह कि शुटिंग से पहले तुम्हें मेरे पैसे गाइब कर दिये क्या मत्तब तुम्हारी बेटी यह चीतर से जानती है मेरे पैसे लाओ कॉंसे पैसे पैसे मेरे पैसे कर दो मैं पूलिस को कर दूँगा अभी देती हूं रिंगो रिंगो को रिंगो कान है हलो। रिंगो यह कुछ मांग रहे हैं तो यह हमने तो ख्याइब आप तुम कुछ इने देकर देवाना करो यह दे रहे हैं लेकर ही जाना य подар? यह दे रहे हैं लेकर हैं ले क्सा कार्णा चर्वाट बहे मुझे पिता जी, मुझे भीया ने बार बार इस शाधित से इंकार करने को कहा। मगर मैं क्या करूँ, जिन्देगी में मैंने आपके सामने कभी सबान नहीं कुली। मेरी शाधि के लिए जब आप मा की चूड़ियां बेच रहे थे, मैं अंजान बनकर सब खुश देखती रही। उधार के लिए जब आप सारे शहर में भटक रहे थी, तब भी मैं खामुश रही। जब आपके दुखों को मैंने अपनी आखों से देखा, तो मैंने घर छोड़ने का पैसला कर लिया। जापके देखती आपके पैसला के अवार करेको डिया। में आपको परकाश मैं बाइगी जजबात को समझ सकता हूं मैंने शहर के तमाम पुलिस्टेशन्स में आपके बेहन के फोजाने की खबर भीज़ दी जैसे ही खबर मिलेगी मैं आपको फॉर्ण इसला करूगा अदिक अधिक कर्दा नहीं चुका आए तुप अधिक आए और शॐस्ट नहीं अधिक गात्ते घ्र साइगे लेकिन आप प्ताइब लेकिन भाईयों इसको करदा सिर्फ बाहर वालों का भी तुकाना है यह देखिए प्रोनोट मेरी शादी के वक्त इनके स्वर्गे पिता जी ने दहेटा देने की स्थिती में मुझे प्रोनोट कर दिया था मैं अगर चाहूं तो घर को निमाम करके अपने दहेट की रखम वसूल कर सकता हूं लेकिन मेरा फरिष्टापन और दर्या दिनी देखिए कि मैंने आज तक इन लोगों को सागत के बारे में कुछ नहीं बताया बलकि करदा उतारने के लिए एक एक सॉलिन तरीके बताए वाग अपने अपने गांद बर उठालेंगे आप अपने गांद बीजिए मत गुठेड़िये क्यों आगि तेड़ू है मैं तुम्हारी भूपी का पती हूं तुम्हारा फुपा हूं घर का सदस्के हूं परिवार कामदार्थ हूं तो आप कंदों पर खाते हैं और चोक्वे मेरे और यहां करने पर लगती है आप तो भाईयों मेरे शच्जबाती मगर मासूं भतीजे पर रहें की कि तरह से मैं आप लोगों की पाउप परता हूं आप वह हमारे ले किसी के पहर पकड़ने की जरूती है तो हम करदा चुका ना भी जानते हैं तो आप यह आखरी मुझे प आपके जी में आए वो करते हैं तो आप तो घर के आदमी है हम दर्द है सबर कर सकते हैं थोड़ा सबर कीजिए तबर का फल इतना मिठ होता है है कि आपकी कड़वी जबान को जबारा शक्र की ज़रूती जड़ेगी अरे वाख पाप के मरने का कोई दुख नहीं हुआ तो होता ही मरने के लिए उनके मरने पर कौन अफ्सास करेगा बहुत अच्छे अच्छा एक बाता मुझ्छा तुम्हारे घर से कुछ रुपए चोरी हुए है हाँ सही सुना अच्छा कोहीं वो रुपए तुमने मेरे लिए तो नहीं चिराए और अगर चिराए भी है तो कहां है वो रुपए तो मैंने तुम्हारे लिए थे मगर उसी रात साला कोई मुझ्छ से विमार कर ले गया और तो की तरह अगर मर्दों का भी कोई बाजार होता तो तुम्हें वही पर ले जाकर बचाना चाहिए था जिस कह रहे हुए वे पूच्छ रखने से आदमी मर्द नहीं हो जाता अब मैं तो एक जिन्दगी को बचाने के लिए आपके कीचर में कूद पड़ी तू तू तो वो कीचर है जिसने अपने बुरे कामों के लिए अपने बात की जान ले ले अगर मैं गंदी हूं तो तू गंदगी से भी जाना है देख मूं संभाल कर बात कर वरना मैं हुलिया जा रही हूं तुछ से डर कर नहीं बलके तेरे जैसे जलील के साए से बच जा रही हूं जल निकले हांते निकले देख जोगा अब कर दो शुआ अब कर दो शुआ है कर दो जो रहे हैं अए अधर मुझा रहा है अधर था इसे चाटा नहीं से पाता रिमाला मा इसने वो नीच और घिनोना काम किया है इसके लिए अगर इसे जिन्दा दफन कर दिया जाए तो वो भी कम है क्या किया है इसने जानना चाहते हूं इसने क्या किया है अई मा मैं ये गंदी बात अन्य जबान पर नहीं ला सकता इसने भूल की है तो इसे सजा ज़रूर मिलने चाहिए अगर इस वब तुझे भी ऐसा सुना किया ये तेरा भाई है अगर इस वाद तेरा को मालूम है उसने मेरे को क्यो मारा क्यों मारा इसलिए मा मैंने ना उसको नौकराणी रदिया को चुप चुप कर गंदी अरकते करते हुए देख लिया था मा पहले ना उसने मुझे खुन बनाया मिरे पाउ पकर लिये मा कहने लगा किसी को मत कहना मैंने का मेरी रगव में हिजददार भाव का खुन है मैं तो सब पकरूगा और मा उसने मुझे मारा चंदन खवरदार जो जबान से प्रकाश के लिए ऐसे गंदे शब्द निकाली की मैं अपने बेटे को अच्छी प्रस्टाना इस गरीब द्वा की जोली में एक ही ही है और वो है मेरा बड़ा बेटा और जहां तक रजिया का समंद्ध को एक नेक और शरीफ लड़ी आइंदा अगर भूल कर भी उसके बारे में कोई शब्द का तो मुझे बुरा कोई न होगा अच्छा तुम लोग अरे चंदन कमाल है यार का है तू एक मुल्दत भी तुछ से मुलाकात ही नहीं हुए तुम लोगों ने पहले जाना ही चोड़ दिया है लगता दन्दा बानी शुरू कर दिया है तुम जाओ तो तुम भी आजाओ पार्टनर्शिप में तेरी कसम भाव ले करा था दिया है? में था उत्रव साथी कहा दू उत्रव दिया थ्ल्वास वांस दियाक, तो ऑल्वाद कि नहांस था था प्ला की खाओ प्मल दार्व' चर ज兩ख कर दे लंदेता वांस पनला पर्स हो जा सकुए खा धशना है इतने दिनों से तु कहा थी अरे बोल पंगी मैं तो त्यरा भाई हूँ मुझे दो बता बोल सर दो बोल ला भीया घाल चोड़ने के बाद मैं सीधर रमेश के घर गई उसने मुझे सहारा दिया क्योंकि उसकी पिता हमारी शादी के खिलाव से इसलिए हमने बगवान को साक्ती मंदिर में शादी कर ली उसके पिता को एक जिस सब पता चल गया और वो रमेश के मुझे सुदा करके अपने साथ ले गया आज वो सबर दस्ते रमेश के शादी किसी और लड़की के साथ कुलवा रही है मेरे लिए पर्दे के सिवा तुक्र कोई रास्ता नहीं था भी या माफ करना कि शनलाज जी मैं बुलहन का बाप हूँ फिर भी वर्दी पहन के आया हूँ राज वर्दी उटारने को नहीं तो प्रम दे आरे ला पर दूनिया जानती है कि आप आप एक आरी बैट्री की तरह हमिशे चार्ज में रहता हूँ एक राज तो भी वर्दी उटारने को टाइम नहीं मिलता हूँ अज़र आपको पेपांट रहे हो मुझे भी तो मुझे भी लग लग रहे हैं कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए आदमी आपकी बेटी से अपने बेटी की शादी जबर्दस्ति करवा रहा है जबकि इसकी शादी मेरी बेहन से पहले हो चुकी है क्या नहीं समझेजी जूट है इसका विश्वास मत कीजिए यह नकली तस्वीर चप्वाकर मुझे ब्लैक मेल करने की कोशिश कर रहा है अरे तू खुद पापका मैल है तुझे क्या ब्लैक मेल करेगा और यह तस्वीर इस मंतिर में शादी की थी लेकिन आज मेरी मर्दी खिलाब मेरा आए पाप तवर्दस्ती मेरी दूसरी मारा शादी करवाना चाहता है हमने सिर्फ हारी नहीं डाले पिताजी बल्की पती-पती की तरह कई दिलों तक ग्रहस्त जीवन भी बिता चुके है शादी शुदा चैसे लाफ मारूगा किया हम आत्रटा दूगा शरी पच्ची का हक शिदक उसके जन्दगे तबाकरना चाहता है जालो बेटी जालो वान शुदी तुक्त फोरो गुदी शुक्त-जादी परो अच्छे लिए नमस पाहा जो देव दो दित आमस पाहा उम पूद्ध दित आम यहां देखकर बहुत पुछ होगा बहुत पुछ होगा बेटा अप्रकार जा मेरी आलत ख़ाब होगी, फैंडल को मात अधुक्ने लगिया, मेरी हाथ दुक्ने लगिया और शूर जैसे मेंड़क उठाते उठाते मेरी कमद दुक्ने लगिया, पख़ए जैक, या तो तु जूर पॉलनागा, मेंड़क बनागा नहीं पॉलनागा, जाल, पॉझ लिए सोने जा रहा है, खाला, काम चोर, पॉफट कोर, निवाले खोर, हरामी, तो कुछ भी है, सबकुछ है, दला खुर भूर रहा है, पचल लो, जा है, खुल गई, अब हराम जादे सोर, कदे कि तेरा खराटे मार मार के सो रहा है, मेरा बेजा कैसी कम करेगा, अरे गुस्ता मत तो और गुरू उस सेट को तराटे लेने की आदत है मैं नहीं लूँगा तो लेडी है ना कुनसी फैमिली लेडी उसको शक्ख हो जाएगा उसके लिए आवाज निकाल रही हो तो थोड़ी रहा हूं तो थोड़ी रहा है प्लेटे जी में आता है कि एक पंच मार का तेरे दाट तो लेकिन मुझे डर है कि तुस्तार कहीं मरना जाए देख भई या मैं तेरे से आखरी बार पूछता मुझे बता दे अरे तंग मत का अलो बता से गुरू अरे देख गुरू ये बच्चा विचार किते प्यार से पूछ रहा बत लूट कि देखा किया अर्म उतुरीं किहाँ किया अरे तुम्हें समझकर मुझे खुछ करने के लिए से तुमारे साथ आख किया हो तो फिर इसी पैसे के कारण मेरी किलाउती बेटी मेरा खर छोड़का चली गई फिर भी मैंने उसे ना ठूड़ने की कोशिश की और ना असमार में इस्तिहार दिया और तुम क्या समझता हो कि मैं तुम्हारी थमक्यों से डर कर तुम्हें तेजोरी का नमर बता दूंगा कभी अधिए आदमी के रिया है इसकी बेटी आएगी जो घर छोड़के चली गई है और इसने इसको ढूनवाने के लिए आखबार में खबर तक नहीं दी अगर हम लोग आखबार में खबर दें तो उसकी बेटी मिल जाएगी और उसके बाद जैजी आजी आज़ा है बट्चा टर गया एर बट्चा नों गुम खालिया था क्या दम ना पर गाल निन बडी नी चुटी गाली मामी रादा मेरी बच्ची तो कहा थी इतने दिन बेटी क्या इस तरह मास्तर रुखकर कोई खर छोड़कर चला जाता है तेरे बापु का गुस्टा ठंडा करने की ने बहुत कोशिश की अगर तू तो जानती है वो कितने जिद्धी इंसान है पर यह क्या यह कैसे तुने मामुली से कपड़ी पहन रखे हैं? तहां भी इतनी दिन ममी मैं सारी बातें बाद में बताऊंगी अभी इतना बता दू कि मैं एक मामुली घर में नौकरानी बनके रह रही हूं वो लोग बहुत शरीफ हैं मैं वहां बहुत खुश हो और सरक्षत हूं ममी इस वह बहुत तक्रीफ में हैं उन लोगों को पैसों की बहुत जरूरत है जल्दी से 15,000 पर दे दो ममी प्लीज ममी जल्दी करो ममी प्लीज प्लीज ममी सुझा सुना बुज़गों का कहना है कि अगर नौकर घर की सुग्दुख को अपना समझने लग जाए तो उससे नौकर नहीं अपने घर का एक इंसान समझना चाहिए अगर तुम भी हमको अपना ही समझते हो कैर नहीं तो एक केपा करो हमसे कोनों सवाल किये भी न इस पैसा ले लो और एक खांदान पर जोनों कर्चा है वो क्या अदा करो मैं तुमसे कुछ नहीं पुछूँगा अब पुछने की जरूत भी क्या है तुम क्या हो तुम्हारी असलियत क्या है वो सब कुछ आज की जख्वार में चप चुका है है नहीं तुमसे अच्छी तरे जानती है कि मैं किसी का इसान नहीं लिता इसलिए पैसे तो हर्गिस नहीं लूँगा कि मैं तुम्हान शुक कर गुजार हूँ कि तुम्हें क्रोड़ पती बाप की बेटी होते व्युवे भी हम गरीब हों के बीच इतनी दिन गुजारती है नहीं प्रकाश पाबी इस घर में तुम जैसा फरिष्टा रहता हो वो खांदान कभी गरीब नहीं हो सकता तुम्हारे पास खुद्दारी शराफत और इमांदारी की दौनत है और तुम्हारी इस दौनत के मुकाबले में आदमी थे जिसने मेरे पिताजी को मूँ तोड जवाब दिया उनको सच्चाए का आइना तिखाया तुम्हारा वो अंदास मुझे बहुत पसंद आया और उसी रात मैं और मेरे पिताजी खाना खा रहे थे तो यह क्या कर रहे हैं अप मेरी चुडिया को दिन रहा है इसलिए के मेरी आफिस में बेवकूफ नौजवान आया था एनने लग आपकी बीवी के हाथ बेचुडियां कि दिने हैं बेवकूफ नहीं था डैडी बलकि अकलमन था ममी उसवक्त मैं भी वहां मौची थी क्या नौजवान था हीरो अफ़ प्रेजन ससाइटी वहीरो नही इसलिए होता है इसलिए बिल्कुल सही कह रहा हूं मेरे बेज़दी पे खुछ होने से पहले ये सोच लो तुम्हारी जिन्देगी की हर खुछी तुम्हारे समीर बाप के दम से हैं तुम्हारे स्मूटर है पंगला है एर कंडिशन कमरे हो सब मेरी वज़े से हैं अपने बा दूलत के मुकाबले में आप अपनी बेटी को फुछी समस्ते है बेटी प्यार महबत क्या है सब बखवास से पैसा है तो सब कुछ है वाना कुछ भी नहीं आप पैसी की किरामा ते समझी जाजा कोई जरूवत ने बुलाने की तुम्हारे थालेगी तुम्हारी जिंदेगी की हर कुछी तुम्हारे समीर बाफ के दम से अपने बाफ अना में खुद कुछ कमाने की खुछ पर तो पता चलेगा कि आपका कहना है कि मैं बाहर की दुनिया में अपने बल पर नहीं की सकोँगी जिस दिन मैं यह साबद करतूँगी कि मैं जी सकती हो उस दिन मैं आकर आप से दिलूगी तुम कभी साबद करके नहीं दिखा सकती करके दिखाऊंगी गुद्पाइ और उसके पाद मैं यह तक्दीर मुझे यहां ले आई यहां आकर मुझे पता चला कि यह घर तुम्हारा है उस इंसान का है जिसका मेरे पिजाजी ने अपमान किया इस नौके पर तुम्हारा हक था, वो तुम्हे ना देकर तुम्हारे साथ अन्याए थिये कि अगर तद्वीतल ने शाद दिया तो मैं तुम्हारी नौकवानी से तुम्हारे जाढ से बन का रह जाँँगु मैं तुम्हारे जस्मात की कदर करता हुँ रहा था हाला कि जब मैं पहली पर तुम से मिला था तो जी जगा कि तुम्हें एक अमीर खांदान की बिगरी हुई और बस जबान लड़की हो लेकिन आज मैं कहता हूँ कि तुम बहुत अच्छी है बलके बहुत महान हो मैंने तुम्हारे पिताजी को लिग दिया है कि तुम्हें आओ और वो बहुत जल्ट में लेने आ रहे हैं एक अच्छी लड़की होने के नाते में तुम से उमीद करता हूँ कि तुम जाने से इनका में ही करोगी ठीक है तुम कहते हो तो मैं इसका से चली जाओंगी लेकिन बहुत चल्ट वापस आजाओंगी जानते हो क्यूं क्योंकि एक दिन ये घर मेरा होने वाला है गर तेरे आओं के तुल लगन बन के लड़ ले गुजरातन के तुम जानते हो जानते हो क्योंकि दुल लगन बन के लड़ ले गुजरातन के लगती निर्वन गांती निर्वा पूरे करूंगी अजमां बनके गर तेरे आओंगी तुलगन बनके लटके लिए कुछ लाखन के लगती निर्वा पूरे करूंगी तेरे पास रंगी लरे रजा दोनों मिलने लेंगे हम राज सजार होंगी तेरे पास रंगी लरे रजा दोनों मिलने लेंगे हम राज माजम दे में सट जाए तेरे रंग कारूंगी तेरे रंगी लरे रजा दोनों मिलने लेंगे हम राज कि अधार होंगी तेरे पाथ रंगी लर राजा अगण मिलेंगे घुमराद लटके हैं गर्बे के प्यार रूप जवानी तेरे साथ है पर धटके वाली लावनी में सुनते हैं यह और ही कुछ बात है अगर तेरे आउंगी दुलगन बनके जटके लिए मरादन के कर दो कर दो कर दो कर दो बलラत झाल था झएडे नीन ऑग झाल टेया प्रिमेश्वर और प्रिमेश्वर, प्रिमेश्वर, प्रिमेश्वर मेरा पती मेरा परमेश्वर रहतम आठाकरी कशा आठाओं भी पंदर पुरी जटके है लाओ निक्यतारे रूप जवानी तेरे साथ है पड़ोल वाले भांगडे में पड़ोल वाले भांगडे में सुनते हैं के और ही कुछ बात है तो लो बाक्षा ओ घर तेरे आओंगे दुलगन बनके नखरे लिए पंजावन के अजब गड़ोल निक्राओंगे दोवड़ों खरे वाले आओंगे लिए निक्तू तो लुद्प़ोंट भांगे कर दो दो बढ़ गाई है वे तिर नल माही में सजी अक्खा लड़ गई हां वे संग्धिरन में छड़ना तिर पिटे पड़ गई हां वे तिर नल माही में सजी अक्खा लड़ गई हां वे चांचा से धिड़ी मेरी जुती में दिये वे मैंके नहीं रेना मां बुड़ बुड़ कर दिये वे संग तेर नहीं छड़ना तेरे पिछे पड़ गया वे तेरे नल माही में सड़ अतका लड़ गया पंगालन मारवाडन काहें बने तू मद राखन हरे हरे एक रूप में प्यारी लगे तू है मेरे दिन्देगानी वेरख कोई भी पदले तू तेरा मन है हिंडोसानी तेरा मन है लगे घ़िए कि बड़ी खुसी हुई कि मेरी बेटी राधा आप जैसे इज्जदार नहीं मैं इज्जदार और सजन लोगों के साथ थी परना मैं तो परेशान नहीं परेशान होगे तुम्हें माफ करना बेटी मैंने अन्याने में तुमको भला बुला कहा तांटा जानी आदी केसी बाते करती हो दादी मा बड़ों के मुझसे निकलीवी गालिया छोटों को दुआ बनकर लगती है जो बड़ों की डाट खा लेता है वो जिंदगी की ठोक्रे नहीं ठाता आप लोगोंने मुझे जिंदगी में यह अपना पंड दिया जो मैं अपने पिचा की पूरी दौलत हर्च के भी नहीं हरी सकती है मुझे तो आपका शुक्रियादा करना चाहिए आपने इने पैठा ना अधिक यादास पूरी कमजोर कमजोर हो गई है तो मुझे कुछ याद मेरता भूलने लगा हूं तो मैं तुम्हारी मामी तुम्हारे इंतिजार कर रही होगी तो मिलने आओगी ना सब्सक्राइब ना चुरुत सकती है ना कभी आपलोगों को पूशक्ते ही आप तरफ चिलमे राधा को याद करिए तर्फ मैं कोड कोड़ी हाँगी घुक्डी ज़े जाले पहां आना वेट्ची पुरू रहाना बेटी, तेरी माँ तेरा उपर हिंजार कर रही है, क्या मिलिए? बेटी, रस्म, मेरे पएर में तरह तकलीफ है, तू उपर जाके तीजोरी खुले के पजासार उपर निकाल कराना, आफिस में नोगों तरखा देनी है मैं? मैं कैसे लाखत की हूँ डैडी? आपन तू मुझे तीजोरी का नमबर बताया है, नहीं? यही तू मुसिबत, अब देख, मेरी आदास को जाने क्या हो गया है? तेरे को नमबर नहीं बताया, तेरी माँ को भी नहीं बताया, मैं खुद भूल गया और पैसुम ही अस्तर जरूँए था कि उनकी तरखा दोगा गुद आभटा को आडफा है? तो यह सला. आपने वह को तो भी सला हुद आपने का नमबर ने बताया, अपनी बदाया, तो बदाया है. पना परकार्ष्. औरे राद्रा, तुम? तुम, हा पृकाश. मुझे तुम से एक तरूरी बात करनी है. मेरे पिता जी... क्या हुआ तुमारे पिता जी को? पृकाश, र्णा सवस्वर भर है. मेरे ममी ही नहीं, मैं भी आउनको देखकर बहुँ परिशान हो रही हूँ. वो मेरे पिटाजी नहीं हो सकते प्रकाश ये तुम क्या कह रही हो इसके बहुत से कारण है तुम्हें याद है जिस दिन मुझे लेने के लिए वो तुम्हेरे घर आए थे उन्हें उन्होंने तुम्हें नहीं पैचाना ऐसा कभी हो सकता है पिटाजी की यादाश तो करते हैं कि अख्रयत क्या है ठीक है रहीम चाचा मैं आभी आयां प्रेंक्टी नेट्रा, एंतिनी क्विंग, मारलन ब्रेंडो, माइट स्पेशिलिस्ट, यह मैं कि दिमाग का दॉक्टर हूँ, और मैंने तुम्हारे दिमाग की चोपड़ी पड़ी है, और इस नतीजी पर पहुंचा हूँ, कि तुम्हारे दिमाग के बरतन में नाटश की कीर मर गए, जिस तरह प्रेक मारने से मतचर मर जाती है, हमें उन कीडों को किसे जगाना होगा, एक एक कीड़े को उठा कर उसमें आकल का इंजेक्शिन उठाना होगा, इससे पहले तुम्हारी खुपड़ी का दक्षम खोड़ कर उसमें से भाल निकालना होगा, कोई दरूबत मिश्टर गेदार इलाज जी, तुम्हारा भेजा मच चुका है, एक दम मुर्दा लक्री के माफ़क हो गया है, इसलिए उसे चुरे से खुपड़ा करके खोलना होगा, नर, इस मुर्दे को, अब मेरा मतलब है, इस मर इसको ले जाकर, अलंकर सुरात दो, मैं यही जीगू, बेशन, बेशन, दिद मत करो, कैसे जॉक्तर बोला, वेज़े करो, इस अब लेज जो बाद, आए, मेरी माँ, जाओ, मैं भगवान की किसम कहता हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ, मेरा बेजाबिल गूल ठीक है, मेरा नारे अलमत का तो, हर्ज मरेज, ऑक्सपरेशन के सामान अगर मारीज पालंग पर नहीं आता है, तो ना सही, हम इसका ऑपरेशन, यही बेटे बेगे जाते हैं, मुझे मुझे माप कर दो, मुझे छोड़ दो, मैं भगवान की किसम खाके, कहता हूँ, मैं गिर्धारिलाल सेट नहीं हूँ, पकी हूँ, भीकारी हूँ, जिसको भीक अब आया ठीकाने पर, अब बता, असली सेट गिर्धारिलाल जी कहा है, बताता हूँ, मारानी, एक, मुझे भी ज़्यादा, चारसाबी चादमी है, डेविड, अबे, तु कितना ख़डू साथी है, अबे, बोलना तरी से औरी का नंबर क्या है, कोई बात नहीं, मेरे पास दूसरा तरीका भी है, यह देखो, यह चोटू है न, इसके मुझे जो दाथ है, कील से भी जारा तेज है, चांते हो, यह बड़े से बड़े कबड को चबाद चबाद कर, उसका भूसा बना सकता है, अब बतादो, बतादो नो ती जोरी के नंबर क्या है, नहीं बताँ का मै मैं नहीं कटनगा, यह मेरे बाब जैसा है, अब साले, तो फिर मैं तेरे और तेरे बाब का बोज़ा क्यो उठाओ, है, कैलबर्ट, मेरे को मीच्चे भेग दिया, दंग ना कुड़ा, तो सेट अब तेरे लिए को यह और इलाज जूना पड़ेगा, अब तेरे लिए को यह यह जज़ा, यहिए तोार का वी, यह भूद। प्ध dès दो गज कि बसा दो is बदे खाजिए जजए लुग जगा जदे भी शोगस मनि जजए आखिए ज पी देख जगारी मुद आम पार जगारी मुद आखए जगारी मुद्छ कि अजगारी मेर जिद उजगारी मुद्छ कि मुझे बाफ कर दो कि उस दिर मेरी आपने से मेरे गले पे छुरा रखकर मुझे धंगाने वाले करांधिकारी तुम ही थे ला यहां आप दॉलत के घमंड में पड़े लेके गरीबों की मजबूरी का मजाग उड़ा रहे हैं इसलिए मैं थोड़ी देर के लिए बगावत प है फ़ेख मेरे अबड़ी कर दो करन किया है तक ही तुम्ै करन किहाएं हर काम मजबूर होगरी करता है यह विए मेरे दोस्त को बच्चा है उसे मरत वक्र-दोसे मेरे हवाली कि और मैंने जमेश अपनी और कि दिल में पेड़ाशी सुराख है डॉक्रों कहना है अच्छा हो जाएक लेकिन इसके लिए 50,000 रुपे की जरुबत है तो मुझ जिसा भीकारी तनी बड़ी रखम कहां से ला सकता है इसलिए जब मैंने आपको देखा ये गंदा विचार मेरे मन में और में ये बेहुत हरकत का बैठा अगर आप समुझते कि मैं मैं गुनेगार हूं तो मैं आपका मुझरिम हूं आपको जो सदार देनी ही देदीजिए आप अपनी ओलाद को गैर की अलाद से कम तर समझते हैं ये दूसरे की ओलाद को अपनी ओलाद से बढ़कर चाता है कि और आप अपनी ओलाद को घर की ओलाद से कम तर समझते हैं आप दॉलत के मैदान में भले अमीद हूं लेकिन इन्साने तो जजवात के मैदान में आप इस पगी से भी बहुत ज्यद्ध गरीब पार बीटी अ मैधी ने मैधी अ मैंने सुना है तुम्हारा घर कर्ज के बोश्टले दबा हुआ है अगर मैं तुम्हारी कुछ मत करशकूं तो शुक्रिया सेट जी आपका इतना कह देना ही काफी है बापका लिया हुआ कर्ज अदा करना बेटे का दर्म है और मैं अपना धर्म खुदी निवांगा भगवान कर्ज के पहार को मेहनत की कुलाडी से काटेंगे कुछ करेंगे पाईयों और बैनों हमारी रॉयल साइकल ठीकुवियों को जाचने के लिए समप्दी की तरफ के एलान है जो कोई भी लगातार साथ दिनों तक साइकल चलाएगा उसे दस हजार रुपया इनाम में दिया जाएगा याद रखिए 10,000 रुपया साथ दिनों में 10,000 रुपया तुना है आज कल पैसों के लिए तू हरका क्या काम कर रहा है अगर यही तेरे लेटेंड रहे तो खांदान की इज्जत का सत्या नाश होंके नहीं जाएगा को सत्या अंसों का मैं चोरी का काम कर रहा हूं मैं सिर्फ बडु़ा खाना नाशता कर लए ईक सब्सक्राव highlighting में सब्सक्रावटेल नाशका करें का सब्सक्राव। अब अब वहा अब मेरे लोहार के आँ तोड़ा चलाने के सदमे से मर गए यह तुम मुझसे कह रही हो मेरे पिता की मौत का थिम्हेदार कौन है यह ऐसा तुम मुझे दिला रही हूं तुम मैं कोई तमाशा करने वालों को जवाब दे रहाँ तुम कि पीता ची मर गए मैंने कि मरे नहीं भी हम सब में पयरों तर्यू अधर कर उन्हें हम सब उनकी गाती हैं वो यह इसां दिन राद मेरत करके पांसो रुपय लाता था और उन पांसो रुबए से हम सब के दामनों खुश्यक डालना चाहता था लेकिन हम लोगों ने उनकी मेहनती कदर नकरते हुए अपने दामन ज्यादा पहलाने शुरू करते हैं और जिन्दगी के दामन उनके हाथ से छूट गया अपने गेरामानों में जहांकर अपने झारी से के तामना फ्मस्ट इनके बांसो युड प्रेवार्स पीन्यादा से लोगजों जहांकर ऑyttा हे बस्ता हैं जहांकर वालन Verma जीवन के राते में जीदुन की जतने हैं इम्मत से ही महनत से ही तो भाग बगते हैं जीवन के राते में जीदुन की जतने हैं इम्मत से ही महनत से ही तो भाग बगते हैं जीवन के राते में जीदुन की जतने हैं इम्मत से ही महनत से ही तो भाग बगते हैं अगवान है तेरिकार, देमान है तेरिकार कि दिए, बाहर हुआ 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 है, बाहर हुआ है कि पत्र चल्ध सह जब । है ए keeping are back कि अंसुना को बढ़ भूद कर दिया पसीना जारों सीदेजी कि इस जिन्दगी को छीना कि तुन गया जाने की आशों को बढ़ गडर कर दिया पसीना जारों सीदेजी फीना इस जिन्दगी को जीना, जीवन के रास्ते में जीत उनकी जो चलते हैं, हिम्मत से ही महनत से ही तो आग बगते हैं इस जीवन इस जन्दगी को जीना, जीवन के रास्ते में जीवन था मत से ही म।ो आग थीनिह तो आग व्हफ आग, जी जी शित जीनिप्री सदगी को जब मदनें। हुआ हुआ है हुआ है हुआ है ताकत है होसले में इंसान से ब्यादा तुटे बले हिसासे तुटे नपर इरादा तुटे नपर इरादा भग्वान है तेरे चाँ रहमान है तेरे चाँ जीवन के गास्ते में, जीवन की जो चलते हैं, हिमत से ही, मेहनन से ही, तो भाव बदर दे हैं मा, पन admin, कैरे रहता पारो ज花 रहे आरी कैं अ 처ільंत है Yak engineers जीवन रहाता पारो जै आी का, को जो जो बाड़रो कैंी इस जीवन की की जान हा हुऽHelp á प्ला की करने से पहले में यह देखना चाहिए नहीं हम यह सोच कर वहां पर गए जो सोया हुआ है और वह सोया हुआ ना हुआ तो अच्छानक पाम की तरह पर फूट सकता है यही खायाल से तुम भूलिया के पास जागर कोई नाटक शुरू कर दो वो खुद ही अपने आप पैसे चुरा कर हमारे हाथ हमें रख देगी बेरी गड़ अरे बेटी रहने दे यो तकलीफ कर रहे है अरे तकलीफ केसी बाँ मा प्रकाश कह रहा था कि उसमें यह साइकल चलाने से मना किया था अब किसमों से उससे यह पैसे मांगेंगे हम तुम परकाश के कमरे में चुप चाप चाकर वो पैसे हुआ लाओ, तुम बर कोई शक भी नहीं करेगा परकाश ने राद दिन मेहनत करके ये पैसे कमाई है और तू, तू मुझे वो चुराने के लिए कहा ही है अब मैं समझी, इस घर में चोर कौन है मेरे बेटे के पैसे किसने चुराए तू ने, तू खुणी है, मेरे बेटे का खुण तू ने किया तोको लोको तोको डाइस Mary डाइस момент डाइस डाइस लोग जा डाइस्टा व्लोग तर सीघे कमा व्लोग डाइस पора 106 व्लोगस फडेकता तरह वीजया और जादरे मा सुजा, सुजाब जाँ, अब आराम से, सुजाब कौन है, अरे कौन है, निया को गरा, कुछ है, कुछ है अरे छुपाओ क्यों तो पिछे, कुछ है, क्यों है क्या कुछ है, यह क्या है क्या हिए अबे, क्या हिए अच्छा, तो नौबद यहां तक पहुंच कही यह चोरी करने लगा मीने, मीने, चोरी करता है ट्रू कर दा गणית, तसा तुमने जानादी इत कमिले क्या किया, हद्याद तरसिना, हद्याद पयदा ट्रू कर दे जंदन तुछ मार खाने के लायक है तुझे मेरी परवा नहीं नशाइए मगर यह तेरा बड़ा भाई है कम से कम इसके पांदे तो सिगरेट का तम मारते मारते इसका सारा बड़ा पन निकाल दूगा अरे पिता जी को मरे हुए भी दस दिन हुए नहीं और यह लग गया हमारा बाप बनने अपनी धौस अपना अधिकार जमाने इसका हो अपने हाथ कावों में रखे औरना हाथ मेरे भी है और मुझे चलाना बहुत अच्छी तरह से आता है अरे चाप बुड़े सुझे का तुझे तरह भी लियाद नहीं अरे चाप पूसी तज़ा देने से पहले सूथी यह तेरा चोटा भाई ही ते तुमसे इज़त से पेश आना चाहिए मिस्टर चंदन तुम खुद मुक्तार बनना चाहते हो तुमसे बड़ों की इज़त नहीं होती तो चले जाओ यह से अच्छा चला जाओ अगर मैं इस घर से चला गया तो जानते हो क्या होगा और अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो जानते हो तुम्हें क्या करना होगा जानता हो बार भाई कहकर तुम्हारी पूजा करनी होगी तुम अगर मारोगे तो चुपचात सहना होगा अपनी सबान बंद रखनी होगी यही ना नहीं, सिर्फ यही नहीं, बलके इस घर में मुझ्ख खोरो के लिए कोई जगा नहीं, अगर इस घर में रहना है, तो बाहर जाकर मेनद मुझ्री करनी पड़ेगी, पैसे कमाने पड़ेंगे, तब जाकर रोटी मिलेगी वरना नहीं, समझा, मुझे इस घर में रहने के लिए मेहनत करनी पड़े, खाना खाने से पहले तुम लोगों की गालियां खानी पड़ेंगी, तो ठीक है, मेरे मापाप के बड़े बेटे, और मेरे सब से बड़े दुश्मन, मिस्टर प्रकाश, तुझे सबक सिखाने के लिए, मुझे ये गल विए की ले और से दुश्मन, मिस्टर प्रकाश झालियां वेले, तो था olması लिए państwo से थाँ है झालियां खाना खना खाना खाना जो हिए हुआ है रहां और मिस्टह जराना करना खाना के ऊलिए द Zwाeed येंजी विए मोppen लुब कोराम है झाल झाल आवे और ठकल के प्रकाश मेरा बड़ा भाई अरे वो साथ दिन साइकल चलाकर दसाजार रुपे क्या जीत गया अपने आपको ऐसा समझता है जैसे लड़ाई में जीता हुआ राजा भोज तुम अपन के चालू ग्रूप में जॉइन हो जाओ अपन तुम्हारे बड़े भाई प्रकाश को राजा बोसे धंगू बना देगा सिर्फ जल्बे जल्बे होंगे जल्बे चटने करें आह मर गई अरे रे तुम्हारे पती मरने के बाद विद्वा हो जाती है और कुछ मन मरने के बाद साक्षा देवी जैसे औरसको तो गाली दे रही है भगान तुझे कभी माफ नहीं करेंगे तुम कहन कि है की चाहती हूँ जो कुछ मैंने कई वो गलत है गलत नहीं है पती के मरने के बाद सश्राल से मैंके जाने का रवाद है और तेरी तरह की के साथ मैंके में जम कर उस घर को बर्बाद करने वाने नीच नीच है बहुता जीप रहा यह expnis बोलो कि मैं तुमारी बेटी मी। अई संधी! प्रोनोट? कॉन सा प्रोनोट? जरा दिखाना का सही? अभी दिखाता हूँ! में मैं प्रोनोट कहा है? अंकर जी, कहीं आप इस प्रोनोट के लिए तो नहीं रहे हैं? आँ यही तो है! अंड़ यही है! मगर यह तुमार पास कैसे हैा? हाच की सपाई जो मैंने आप तो सीखी है और आज आपपर ही आपकार है अरे? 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 कित कारी मल लूट गया? इस क़्योटा बेहाँ, सासो मा! सासो मा! नहीं बाईमान चारो मा हो तेरी! पराव मचाओ नहीं अपकी करगी। इसका हमें चकारीओं तो मैं आपकी दिए आपकी। है यह लिचे यह भुपा जे के नाम, यह भुआ आटी के नाम. आंकर आंची मुत बाई एंड ढूद ऑट मेरे कपड़ दाले और मेरे और तो शर्म आंगा है अबमाश लर्की को चेटरा था तक अब मॉड़ा इस बगवाने इस बंब इस्ब यह आप दूते हैं कि आप इमसा से वे डिशिए बड़ा भाई ए बुलिया क्या रहे देख लिया ना अपने छुबे रुस्तम पोते को अब पता चला कौन सही है और कौन गलत बाई चुबा हुआ गुण्या निगला तेरा ये प्रकास देख चंदन आज तक मैंने कभी तुछ से कोई चीज नहीं मांगी आज एक चीज मांग रही है क्या है मेरे बेटे जरस सरो उठा कर आश्मान पर थूख थूख? बस यही मांग रही हूँ इसमें क्या है अभी थूख देता हूँ थूख देख लिया ना आज पांपे थूखा हुआ तेरी ही मूपर आगिरा आप तो समझ गया होगा अपनी इज्जत के लिए जान की बाजी लगाने वादा तेरा भाई और घर की इज्जत का मिट्टी में मिलाने वारा तो उसका पुछ नहीं बिगार सकता हूँ अपनी बुर्या की बच्ची अरे चुप तेरी सारे काले कर्तूद सावित्री ने हमें बता दिया है चल निकल यहां से निकल सावित्री अब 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 शुक्रिया शुक्रिया कि क्या बात है मैं जानतों तुमको ऐसा काम करीवी इस ते जिस के तुम्हे कभी शर्मिना होना पड़े चल पर अब का है यहां क्यों आयो तुम लोग वे तुम तु जानते हो यह शिंदगी और मौत से लग रहे है सावित्री हज़ान के लिए मुझे बद्दाय करो जले जाओ यहां से यह मेरी कुरू दख्षना है जिंगो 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 हुए हुए, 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 हुए. झाल हुआ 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 तर नही पाल पल्धिट हुआ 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 छो ये क्विल्षी का को तुल्षी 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 का मो? यह खाना चंदन को दिया, जहना आज मानी तेरी पसंद का खाना बनाए है, अरे मा, यह खाना तुम मेरे लिए भेज रहे थी, लगता है खाना बहुत बढ़िया बना है, वहाँ तक खुझ भू आ रहे थी, इससे कहते है मा, पहले मैं खाना खालू, फिर तुसे बात करा, यह आजी की मौत के बाद, तुने चंदन के लिए तनी मेनत से खाना बनाया, इसका मतलब मैं चीतर समझता हूँ, जंदन हमारे माथे का कलंग बना है, इस घर की इसद को बादार में निलां करना है, वह हमारे लिए मर चुका है, इसलिए यह मा होकर भी अपने हाथों से बांड आपके बेटे ने इस घर की मर्यादा और इर्दत के लिए अपनी जान दे दी, उरी की पत्ने होकर मैंने यह महसुस किया, कि मैंने अपने कोक से एक ऐसे साप को जर्म देकर बहुत बड़ा पाप किया है, इसलिए उसे मार कर खुद भी मर जाना चाती हूँ, उसलिए मर जा वो क्या है, वो क्या है, बेटे, बताता हूँ अरे सुनो, वो लोग आ रहे हैं, तुम लोग जाओ चलो, चलो लोग जाना भिकर मत कर मेरी जान, तरे लिए सब कुछ चोड़ूँगा सब कुछ? मदा सुदे नए अरे, क्या हो? तरसी क्यों जाने दिगे, मेल नहां वो मैं पाई है अरे, बड़ाप में, सब कुछ चोड़ूँगा पूछने वाले कॉंचे आप पीच्थी तरह जाब ने लिए मैं पूस्ताइब कॉन में इस जाब ने का पूस्ता जो आप यह सिर्फ धॉल चमाने के लिए बनाए गए अब छोड़ो मेरा रास तक चले जाओ याद है उस दिन तुमने मुझे जबरदस्ती उस लड़की के साथ मस्ती मानने के लिए मुझे इसके भाई हो तुमारे दिन में तुमारी भेन के लिए जजबात है इसलिए तुम थोड़ी देर के लिए उस मुपकड का कोना पकड़के आखे मान को चुछा भाई देखो यह लिए भी अच्छा है और हमारे लिए भी शुड़ा को हाथ लगा है तो इसे हाथ लगा जाए तो हाथ जल जाता है अब जब कोई ठंडा हो और उसे पकड़ा जाए तो हाथ में इसी तरह बदमाशों के साथ दूश्मनी और दोस्ती कि इतनी खतरनाग है यह बात उसकी समझ में आ जानी जाए हमारी आंखों को धोका हुआ है यह मर्द नहीं बुलबुल है बुलबुल क्यों बावली करें दूश्मन की माश्यू का क्या है यह तो डबल कांप हो गया एक तो अब अबने दूश्मन से बदला चुका लूआ था अपनी भूख में का लूँगा मेरी थमदम इने लिख के रिख तर लिरणी दोना हो अजरो चाह कर दो आप 6 जण गपर कर दो ओिर! जब गánे जोगhowst! जब canoe.. जब अ लो बाता गाझनक जिरो दो घैशत! मैकक!! जोगो..... बापयों पेला wire!!!! तुल्सी! बईबाद बचाना! चन्दल, चन्दल नहीं जगें मुदकरो अपस चन्दल उनक तुल्सी जादा रहा उठाकर लेगे चन्दल, नहीं दिसे मालो बचाना, बचाना बचाना! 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 ठंदल बचाना! रिड़ा आजली आजय्टा एंट्र इंटो अजय्टा एंटे नजयदाने एंटे लुज़िए एंटेश एंटेश्दा एंटेश्टाइश्टा एंट। कर नहीं है सब मुआ है! ... K Tambar Nowicoo !!! KELLE voice K क क क क क क क क क क생ons कि अपके लिए आपके लोगों पगड़ा है अपके लिए अपके लिए इसाथ को भी तरह लेजाओ अपर फिर से ख़र गया था आज वो तिनकी पिर से कठ्थे हो गया है आपका बसाया हुआ या आशिया ना ये घर फिर से आबाद हो गया हमें आशिरवत दीजी कि वक्त की आंधी हमें दुबारा भी खेता दीजी भी अफ्य बाद हो गया परकाज बाबू मैं बर्बाद हो गया है किसी ने इसी ने मेरे बच्चे को अखवा कर लिया इलामत उसे मैंने अखवा किया है जी आपने तुम से चिमटा रहता तुम सारी जिंदगी बीमार रहता हमेशा उसके दिल में शुराथ रहता उसका हिलाज कराने के लिए उससा के जयुक्ता में राहि है अब,"कर ये बच्य दिल के खालता है मैं तुमने थां सिखा दोस बोस अधर इस नौ जवान से लोग कहते हैं गरीबी इस संसार के सबसे बड़ी बीमारी है कैंशर की एँर का इमार गरीबी की एक घलाज नहीं है कर बैठे तुमने इसाबित किया कि इस्थानvit वियुआरि की आलाज है तो वह इम्मत हाथ वो कलम है जाकाज के कागस में लिखी वी तफदीर को बदल सकता है तुम ने सावित के बैटे तुम ने बिल्कुल सही कास है जी ये जादी मा को भी सबक दीजिए सुना इनको उधार लेने की बहुत आदत है जी मा ये संसार में भीक ले लो मगर उधार कभी मतलो क्योंकि भीक ले के आदमी एक बार जलील होता है मगर उधार मांगे सुबा शाम जलील होता है अपने घर संसार की गाड़ी को उधार के पईयों पो मत चलाईए और भाईयो यहाप के रिए बहुत सबक की बात है जिस घर संसार की गाड़ी उधार के पईयों पे चलती है तो सुबा शम पंक्चर होती चली जाती है अबी समझाना मेरा काम था आपने समझा नहीं समझा कि वह आपकी मर्दी है अच्छा जाओ घर जाओ पुछ रहो आबाद रहो और टाइम मिले तो घड़ी घड़ी आते रहो इवन के रात से में जी तुन की जो चलने हैं हिम्मत से ही बहनत से ही तो आग बदर है अबी तो आपकी में जी तो आपकी में जी एड़ी तो आपने हैं